Hello friends, welcome to just for you channel. और फ्रेंड्स, अगर आपका घर पे फॉसेट टैप है और उसमें फ्रेंड्स आप अगर इलेक्ट्रिकल जो हीटर होते हैं वो आप लगाना चाहते हैं, जो इंस्टेंट वाटर सप्लाई देते हैं वो आप एक विंटर सीजन पे अगर लगाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो पे मैं आपको top three best selling instant electric water heater के बारे में बताऊंगा, जो फ्रेंड्स आप आपका फॉसेट टैप पे आप लगा सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको इंस्टॉल करना और फ्रेंड्स इसका जो प्राइस होगा वो भी फ्रेंड्स आपका बजट के अंदर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स देरी ना करके वीडियो को शुरू करता हूँ। तो फ्रेंड्स नंबर वन जो इंस्टेंट टैप water heater के बारे में बताऊंगा वो फ्रेंड्स A P N का है और फ्रेंड्स इसका जो पावर है वो फ्रेंड्स टू थाउजेंड वाट का है। और फ्रेंड्स इसका जो लुकिंग है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा कॉम्पैक्ट डिजाइन यहाँ पे किया गया है, स्टडी डिजाइन आप बोल सकते हैं इसको। इवन फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक प्रीमियम लुक आपको देखने में आ जाते हैं। इवन फ्रेंड्स यहाँ पे जो फॉसेट टैप दिया है वो फ्रेंड्स स्टील बॉडी का है और इसको आप थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसके साथ जो आपका स्विच आते हैं वो भी फ्रेंड्स देखने में बहुत ही अच्छा गुड लुकिंग है, प्रोफेशनल लुक्स देते हैं। और फ्रेंड्स का जो बॉडी है वो प्लास्टिक मेड है, लेकिन फ्रेंड्स ए बी एस क्वालिटी का प्लास्टिक मेड है, तो ये फ्रेंड्स कोई भी मेल्ट वगैरह नहीं होगा। और फ्रेंड्स का जो कलर आते हैं वो व्हाइट कलर का आते हैं, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आपको स्टील का बॉर्डर आपको यहाँ पे देखने में आ जाएगा और दोनों साइड पे, और आपका यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो ब्लैक कलर का डिस्प्ले यहाँ पे आते हैं। इवन फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक डिजिटल डिस्प्ले मिल जाते हैं जहाँ पे फ्रेंड्स आपको इंडिकेट करेगा कि कितना टेम्परेचर का आपका पानी आ रहे हैं, तो यहाँ से आप पता चला सकते हैं कि आपका पानी कितना गर्म हुआ है। और फ्रेंड्स इसका जो रिस्पॉन्स रेट है बहुत ही फास्ट है, मतलब विद इन फाइव सेकेंड्स आपका हॉट वाटर यहाँ पे आ जाते हैं। और ये फ्रेंड्स आपका नॉर्मल वाटर और हॉट वाटर दोनों ही यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, मतलब इसको अगर आप ऑन नहीं करेंगे तो नॉर्मल वाटर बाहर आएगा और अगर आप इसको ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपका जो हॉट वाटर है वो आपका आएगा और विद इन फाइव सेकेंड्स आपका हॉट वाटर आना चालू हो जाएगा। और इसमें फ्रेंड्स आपको ऑटोमेटिक वाटर प्रेशर कंट्रोलर आपको दिया गया है, मतलब जब भी आपका यहाँ पे वाटर हीट होगा, मतलब टेम्परेचर जब भी बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर कम हो जाएगा और जब भी आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर बढ़ जाएगा। अब इसका अगर इंस्टॉलेशन की बात करता हूँ तो इजी टू इंस्टॉल है और इसके अंदर फ्रेंड्स आपको सब कुछ आपको मिल जाते हैं, मतलब इसका जो रबर पैड होते हैं, जो स्क्रू होते हैं, जो नट्स होते हैं वो आपको सब कुछ आपको मिल जाते हैं। सिर्फ आपको यहाँ पे वाटर जो पाइप है उसके साथ कनेक्ट करना होगा। इवन फ्रेंड्स यहाँ पे छोटा सा एक वाटर पाइप का जो एक्सटेंड होते हैं वो भी आपको यहाँ पे दिया गया है। तो आप बहुत ही आसानी से आपका घर पे जो पी वी सी पाइप है क्या पुराना जो आयरन पाइप है उसके साथ इसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसका अगर प्राइस के बारे में बात करता हूँ तो टू थाउजेंड अराउंड इसका प्राइस बढ़ जाते हैं। और और भी अगर आपको कुछ जानना है, इसके बारे में जानकारी लेना है तो वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसका लिंक मैं शेयर कर रहा हूं, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट जो फॉसेट टैप इंस्टेंट हीटर के बारे में बात करूंगा वो फ्रेंड्स एलिवेना कंपनी का है और ये भी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा है और देखने में बहुत ही अच्छे प्रोफेशनल गुड लुकिंग है। इवन फ्रेंड्स इसका जो लुकिंग है वो भी फ्रेंड्स एक प्रोफेशनल लुकिंग है। और इसका अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूं तो इसका बॉडी प्लास्टिक मटेरियल का है, लेकिन फ्रेंड्स ए बी एस क्वालिटी का गुड प्लास्टिक मटेरियल है, तो यहाँ पे मेल्ट होने का कोई भी चांसेस नहीं होते हैं। और इसमें भी फ्रेंड्स आपको टेम्परेचर डिजिटल डिस्प्ले आपको दिया गया है जो आपको एक प्रोफेशनल लुक देते हैं। और इसका जो फॉसेट टैप है वो थ्री सिक्सटी डिग्री रोटेट करते हैं, तो आप आपका सिंक पे कोई भी आ, मतलब डायरेक्शन पे आप इसको चेंज कर सकते हैं। और इसका फ्रेंड्स जो हैंडल के बारे में बात करूंगा, जो टैप हैंडल है उसमें फ्रेंड्स आपको दो आपको ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, एक है आपका हॉट का और दूसरा आपका कूल का। तो इसको अगर आप घुमाएंगे तो यहाँ पे आपका नॉर्मल आपका वाटर आएगा, और जब भी आप इसको हॉट मोड पे आप सेट कर देंगे तो विद इन फाइव सेकेंड्स आपका इंस्टेंट हॉट वाटर आपका यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और इसमें फ्रेंड्स आपको ऑटोमेटिक वाटर प्रेशर कंट्रोलर आपको दिया गया है, मतलब जब भी आपका यहाँ पे वाटर हीट होगा, मतलब टेम्परेचर जब भी बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर कम हो जाएगा, और जब भी आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही यूजफुल होते हैं। और इसका फ्रेंड्स अगर पावर रेट की बात करता हूं तो थ्री थाउजेंड वाट इसका पावर रेट है, जो बहुत ही बढ़िया मुझे लगा है और बहुत ही फास्टली ये काम करते हैं। और ये डायरेक्ट ए सी पे चलते हैं, मतलब यहाँ पे आपको पावर कॉर्ड आपको मिल जाते हैं। जो पावर कॉर्ड का लेंथ है वो भी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा दिया गया है। तो आप आपका साइड पे अगर प्लग है आपका, मतलब जो बेसिन है, बेसिन पे किचन पे अगर साइड पे आपको प्लग है तो आप वहां पे प्लग इन कर सकते हैं। और इसका जो पावर प्लग यहाँ पे दिया गया है और सिक्सटीन एम्पियर का पावर प्लग दिया गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको थ्री पिन आपको प्लग मिलते हैं, लेकिन फ्रेंड्स ये थ्री पिन काम नहीं करते हैं, दो पिन ही काम करते हैं यहाँ पे। और इसको इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है। यहाँ पे फ्रेंड्स इंस्टॉलेशन का जितना सारा किट्स होते हैं वो सब कुछ इसके अंदर आपको बॉक्स पे आपको मिल जाते हैं, तो आप घर पे ही आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। और फ्रेंड्स इसका अगर प्राइस के बारे में बात करता हूँ तो थर्टीन हंड्रेड अराउंड इसका प्राइस पड़ जाते हैं। और इसको अगर आप चेक करना चाहते हैं तो मेरा वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक मैं शेयर कर रहा हूँ, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स थर्ड जो मैं instant electric water heater के बारे में बात करूंगा वो फ्रेंड्स Kliffo company का है। और ये फ्रेंड्स आपका होम या किचन के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि फ्रेंड्स इसका जो डिजाइन है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा मुझे लगा है, बहुत ही कॉम्पैक्ट डिजाइन यहाँ पे दिया गया है और व्हाइट कलर का यहाँ पे मिलते हैं। और ये फ्रेंड्स आपका ए बी एस क्वालिटी का जो प्लास्टिक होते हैं उसके थ्रू ये बनाया हुआ है और इसका बनावट बहुत ही अच्छा कॉम्पैक्ट एक लुक देते हैं। इवन फ्रेंड्स एक प्रोफेशनल लुक देते हैं। और फ्रेंड्स इसका जो मतलब जो फॉसेट टैप है वो फ्रेंड्स स्टेनलेस स्टील का है। इवन फ्रेंड्स इसका जो हैंडल है, मतलब जो टैप जो हैंडल है वो भी फ्रेंड्स आपका स्टेनलेस स्टील का है। और फ्रेंड्स इसका पावर रेटिंग के बारे में बात करता हूं तो थ्री थाउजेंड वाट इसका पावर रेटिंग है, मतलब ये बहुत ही फास्टली इंस्टेंट आपको हॉट वाटर प्रोवाइड करते हैं विद इन थ्री सेकेंड्स। मतलब जब भी आप पावर ऑन करेंगे तो विद इन थ्री सेकेंड्स आपको हॉट वाटर यहाँ पे दे देगा। और इसमें फ्रेंड्स आपको ऑटोमेटिक वाटर प्रेशर कंट्रोलर आपको दिया गया है, मतलब जब भी आपका यहाँ पे वाटर हीट होगा, मतलब टेम्परेचर जब भी बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर कम हो जाएगा, और जब भी आपका टेम्परेचर कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली आपका वाटर प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स बहुत ही यूजफुल होते हैं जब भी आप कोई भी वेजिटेबल वॉश कर रहे हैं, क्या डिश वॉश कर रहे हैं, क्या आपका हैंड वॉश कर रहे हैं तो उस टाइम बहुत ज़्यादा ये यूजफुल होते हैं। तो फ्रेंड्स एट the end इस प्रोडक्ट के बारे में मैं एक ही चीज़ कह सकता हूँ कि ये प्रोडक्ट आपका वाटर सेविंग्स भी करते हैं और उसके साथ साथ आपका एनर्जी सेविंग्स भी करते हैं। और फ्रेंड्स इसका अगर प्राइस के बारे में बात करता हूँ तो टू थाउजेंड अराउंड इसका प्राइस पड़ जाते हैं। तो एग्जैक्ट प्राइस और इसके बारे में और भी कुछ डिटेल्स अगर आपको चाहिए तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मैं इसके लिंक में शेयर कर रहा हूँ, तो आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो पे मैं जो instant electric water heater का जो मैं लिस्टिंग किया हूँ, ये फ्रेंड्स मैं इसका रिव्यू और इसका जो टॉप सेलिंग है उसके ऊपर मैं डिपेंड करके लिस्टिंग किया हूँ। तो फ्रेंड्स इनमें से फ्रेंड्स आपको कौन सा अच्छा लगा है प्लीज मेरा वीडियो का नीचे कमेंट सेक्शन पे लिख के जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब बटन पर जरूर क्लिक कीजिए। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो पे आपके साथ फिर से जुड़ूंगा एक नया वीडियो लेके, तब तक के लिए गुड बाय।